हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी। मैं राजकुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Rajkumar educator में। आज मैं 12th class के बच्चों को जो हमारा चैप्टर चल रहा है, चैप्टर नंबर 2 naye sajhedar ka pravesh बहीखाता एवं लेखाशास्त्र में, उसकी वीडियो नंबर 2 है, पार्ट 2 है। इससे पहली वीडियो में हम जान चुके हैं कि नए पार्टनर्स को क्यों Admission दिया जाता है। तो नए पार्टनर्स को Admission देने के बाद जो है Admission जैसे ही आता है तो वो कुछ पूंजी लेकर आता है और कुछ गुडविल लेकर आता है। तो आज हम पूंजी की एंट्री करेंगे इसमें, इस वीडियो में, कि पूंजी, नए साझेदार की पूंजी की एंट्री कैसे की जाती है। नए साझेदार का जो प्रवेश होता है वह पुराने साझेदारों की अनुमति के आधार पर ही होता है। यदि पुराने साझेदार अनुमति देते हैं, पुराने साझेदार सभी ये चाहते हैं कि नए साझेदार को एडमिट किया जाए, तो इसलिए उसे Admission दिया जाता है। तो आज देखते हैं जब नया साझेदार पूंजी लेकर आता है, पूंजी की रकम लेकर आता है, तो उसकी एंट्री कैसे की जाती है। जैसे कि दो स्थिति होती है पूंजी की रकम लाने के लिए। जब नया साझेदार अपने हिस्से की पूंजी नकद लाता है और दूसरी जब नया साझेदार अपने स्वयं के व्यवसाय की संपत्तियां एवं दायित्व एक निर्धारित मूल्य पर फर्म में लाता है। यानी कि इसमें संपत्ति और दायित्व दोनों लाएगा और इसमें केवल नगद लाएगा। तो नगद लाने पर जो एंट्री होगी, एंट्री क्या होगी नगद लाने पर? नगद लाने पर क्या आता है, या तो बैंक में पैसे आएंगे या कैश आएंगे। तो क्या एंट्री होगी इसकी? उसकी एंट्री हो जाएगी कैश या bank account debit to new partners capital account, to new partner capital account, क्योंकि उसके Capital account में ये अमाउंट चली जाएगी। जो भी अमाउंट है XY वो इसके account में चली जाएगी। ये तो स्थिति है जब वो नगद लाता है। इसमें यहाँ इसमें नरेशन लिखते हैं capital bought by new partner, capital bought by, उसका नाम लिख सकते हैं। अब दूसरी स्थिति क्या बनेगी, जब नया साझेदार अपने स्वयं के व्यवसाय की संपत्ति एवं दायित्व एक निर्धारित मूल्य पर फर्म में लाता है। इसमें क्या होगा, संपत्ति और दायित्व दोनों निर्धारित मूल्य पर लेकर आता है। इसमें जो एंट्री बनेगी assets account debit Asset account debit debit, और उसके साथ साथ एसेट्स के साथ साथ वो कैश या बैंक की रकम भी लाता है, कैश या बैंक account डेबिट टू, यदि वो लाइबिलिटीज भी लेकर आता है तो उसमें लिख देंगे लाइबिलिटीज account, ये क्रेडिट हो जाएगा to new partners capital account, new partner capital account. तो ये जो जितनी भी रकम होगी वो यहाँ पर इसकी आ जाएगी, यहाँ पर रकम आ जाएगी। तो यहाँ नरेशन में लिख देंगे asset and liabilities brought in by to contribute his share to of capital, assets and liabilities bought in by cash, BOUGH, bought in, जो पार्टनर का नाम पार्टनर लिख देंगे, to contribute to his partner capital account, to contribute his share of capital, his share of capital. तो ये एंट्री होंगी, दो एंट्रियाँ होंगी Capital की, या तो ये वाली हो सकती है या ये हो सकती है। नगद लाएगा तो कैश या bank account debit to partners capital account, और यदि वो एसेट्स लाता है, लायबिलिटी लेकर आता है, तो एसेट्स जो पर्टिकुलर एसेट्स लाते हैं उसका नाम लिख देंगे यहाँ पर, एसेट्स account डेबिट और cash account debit to liabilities account to new partners capital account. तो ये दो एंट्रियाँ हो सकती हैं जब नया साझेदार अपनी Capital की राशि लेकर आएगा। तो इसी वीडियो के साथ मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलता हूँ, उसमें हम डिस्कस करेंगे नए लाभ हानि विभाजन अनुपात का निर्धारण, यानी कि जो नया साझेदार आता है उसमें उसके जो प्रॉफिट या लॉस का जो निर्धारण होता है वो किस हिसाब से किया जाता है, वह हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो कैसी लगी है कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.